असाध्य रोग को कैसे दूर करें असाध्य रोग को दूर करने है तो रभीवार के दिन विसेश कर रभीवारी सत्यमे को बिना नमा कबरत रखें सुरी को कारे तिल डाल कर अरग दें तिल के तेल का देपक दिखाएं दही चावल का भोग लगाएं अच्चितानंद अनत गोबिंद नामच चरण भेश्चत नस्यंत सक्ला रोगा सत्यम सत्यम वदाम्यम एक सो आठ बार कटूरी की जल को देखते हुए पढ़ें और पी जाएं अत्वा ओम हंसा महंसा इस मंत्र का भी एक सो आठ बार जब कर जल पी सकते हैं धर्मराज मंत्र की रोज बिन्योग सहित एक माला जिरू करें बिन्योग ओम असिस्री धर्मराज मंत्र से वाम देवा रिशी गायत्री छंद शवन देवता मं सर्व रोग निब्रित्र भाव आथार्थ जपे बिन्योगा मंत्र ओम क्रॉम रीम आम वैवश्वताय धर्मराज बच्ता अनुग्रह किरते नमा मंत्र में अमुक की जगा रोगी का नाम भी ले सकते हैं ओम मं आरोग सकती जागरे-जागरे दोनों हथेलियों को तेजी से रगड़ते हुए या मंत्र पढ़ें और पूरे शरीर में अधवा रोग रस्त इस्थान में हथेली को इसपरस करते हुए भावना करेंगी सारा रोग दूर हो रहा है ऐसा रोज सुभाई शाम एक साथ तीन बार करें यदि गरहे दोस अधवा पितर दोस के कारण रोग है तो हर सनीवार को काले तिल उड़त मिसरत जल्द से पीपल को जल्द दें तथा ओम नमस शिवाय का 108 बार जब करते हुए परिकर्मा करें दीपक जलाएं हर मावस्या को शनी या पितर दोस निब्रती के लिए उड़त की दाल काले कपड़े तले भे पदार्थ एवन दूद का दान करें स्वेर ही स्वेर